कुल्लू जिला के तहत आनीखंड की पंचायत मोहान के ठारवी गाँव में बुधवार दोपहर को अढ़ाई मंजिला रिहायशी मकान में अचानक आग लग गई। आगजनी की चपेट में आने से मकान जलकर राख हो गया। हादसे में करीब 20 लाख रुपए की क्षति का अनुमान है। वहीं इस आगजनी की चपेट में आने से तीन गायों की भी मौत हो गई।
आनी खंड की पंचायत मुहान के ठारवी गाँव में तीन भाइयों का मकान जलकर राख हो गया। स्लेट पोश मकान में बुधवार दोपहर को अचानक आग लगी। देखते ही देखते आग ने भयानक रूप धारण कर लिया और ये मकान पूरी तरह से जलकर राख हो गया। इस आगजनी की चपेट में आने से तीन गाय मर गई, जबकि आगजनी में प्रभावित भाइयों का पूरा सामान व संपत्ति जलकर राख हो गई। स्थानीय लोगों ने मकान को आग से बचाने के लिए काफी जद्दोजहद की, मगर आग की ऊँची लपटों के आगे ग्रामीणों के प्रयास विफल रहे। प्रशासन द्वारा फौरी राहत के तौर पर परिजनों को पाँच हजार रुपए की राशि प्रदान की गई है। सिटी चैनल के लिए कुल्लू से Dalip Thakur की रिपोर्ट।